भाई chocolate cookies किसको पसंद नहीं है, वो भी overloaded chocolate. सुबह की शुरुआत ही बिस्किट और cookies से होती है और रात के सोने तक इसकी याद आते रहती है। Hi everyone, Poonam here, welcome to Rasoibiharki. तो आप अपना प्यार बनाए रखें, मुझे सब्सक्राइब लाइक करें और फ्रेंड्स फैमिली में वीडियो शेयर करें। तो इस overloaded chocolate cookies को मैं kadai और oven दोनों में बताने वाली हूँ, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। cookies बनाने के लिए हमें खासा मेज़रमेंट का ही ध्यान रखना होता है। तो यहाँ पे मैं सॉल्टेड बटर ली हूँ 100 ग्राम। अगर आप सॉल्टेड बटर लेते हो तो सॉल्ट नहीं जाएगा, अगर आप सॉल्टेड बटर नहीं लेते हो तो एक पिंच सॉल्ट जाएगा। तो यहाँ पे मैं सॉल्टेड बटर ली हूँ जो कि रूम टेम्परेचर पे आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से मेल्टेड है। तो इसे हम करेंगे अच्छे से बीट, ये हल्का सा फ्लफी हो गया है। फिर डालेंगे 1/4 कप पाउडर शुगर, जिसे कि मैंने नॉर्मल शुगर को ही मिक्सी में डालकर पाउडर कर ली हूँ, चला ली हूँ। और फिर ½ टी स्पून वैनिला एसेंस, और इन दोनों को अच्छे से करेंगे बीट, एकदम अच्छे से, बिल्कुल अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे। इतना करेंगे ताकि ये बिल्कुल फ्लफी हो जाए। तो यहाँ पे हमें स्पैचुला से तो होगा नहीं, तो मैं इसके लिए विस्कर यूज़ की हूँ, हैंड विस्कर, जो कि नॉर्मली हर किसी के पास होता ही है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना अच्छा से ये बटर फ्लफी हो गया है। फिर एक स्ट्रेनर में मैं डाली हूँ 1 कप प्लस 2 टेबल स्पून मैदा, ½ टी स्पून baking पाउडर, और इन दोनों को एक स्ट्रेनर में मैं अच्छे से स्ट्रेन कर लूँगी ताकि किसी तरह का कोई लम्स ना रहे, गांठ ना रहे और ये इवनली मिल जाए। फिर स्पैचुला के हेल्प से हम इसे करेंगे मिक्स। पहले तो हम स्पैचुला से हल्का इसे मिक्स कर लेंगे, फिर हाथों की मदद से हम इसका एक डो बनाएंगे। बहुत ही सॉफ्ट सा डो बनाना होता है। तो अब मैं इसे हाथों की मदद से ही एक डो बना लूँगी। तो इतना हमारा प्रोसेस हो गया। अभी मुझे थोड़ा सख्त लग रहा है डो, तो हमने यहाँ पे थोड़ा थोड़ा दूध दिया है और फिर इसे हल्के हाथों से गूंद लेंगे। तो टोटल मैं यहाँ पे 1.5 टेबल स्पून मिल्क डाली हूँ, जो कि नॉर्मल रूम टेम्परेचर का ही मिल्क है, कोई वार्म वार्म नहीं करना है। तो यहाँ पे ये देखिए सॉफ्ट सा डो बनकर हमारा रेडी हो गया है।
अब यहाँ पे जब हम chocolate cookies बना रहे हैं तो मैं यहाँ पे chocolate चिप्स की जगह पे ये कंपाउंड मिल्क chocolate में इस तरह से मोटा मोटा क्रश करके चॉप करके डालूंगी, ताकि जब हम इसे बेक करेंगे तो इसका जो चंक्स रहेगा वो बहुत ही अच्छा लगेगा और जब हम खाएंगे तो एक मोटा मोटा chocolate का चंक्स जाएगा तो बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा। तो हम इस तरह से मोटा मोटा chocolate काट के और फिर डो में हम स्पैचुला के हेल्प से या फिर हाथ से ही बस इसे एक इवनली हमें मिक्स करना है। आप यहाँ पे बहुत ज़्यादा दबा कर इसे ना कीजिएगा, बस हल्का हल्का हमें मिक्स कर देना है और 1 घंटे के लिए रेफ्रिजरेट करना है। 1 घंटे बाद हम इसे रेफ्रिजरेटर से निकालेंगे। इसको रेफ्रिजरेट इसलिए करेंगे ताकि बहुत ही ज़्यादा ये चिल हो जाएगा, तो जब हम इसे बेक करेंगे तो chocolate मेल्ट नहीं होगी, वो अपने ही जगह पे रहेगी और बहुत ही अच्छी cookies बनकर रेडी होती है। फिर मैं एक इस तरह का baking प्लेट ली हूँ, उसमें baking पेपर लगा के ऑयल लगा के रेडी कर ली हूँ और इस तरह से एक मेज़रमेंट के लिए एक टेबल स्पून ली हूँ। इसे मैं कढ़ाई में बनाने वाली हूँ, तो बस इस तरह से हमें स्पून में लेना और बहुत तेज़ प्रेस नहीं करना, बस हल्का हल्का इसे कंबाइन करना है, जोड़ना है सारे डो को हल्का हल्का करेंगे। अगर आप तेज़ हाथ से दबाइएगा तो ये cookies फैलेगा नहीं, सॉफ्ट नहीं बनेगा, वो बहुत ही हार्ड हो जाएगा। तो इस तरह से स्टैंड डाल के मैं कढ़ाई को प्री हीट कर ली थी पहले ही। अब ये गर्मा गर्म कढ़ाई में मैं इस तरह से स्टैंड डालकर cookies को डाल दी हूँ 40 मिनट्स के लिए और इसे बीच में एक बार खोलकर आप पलट भी लीजिएगा। फिर हम बनाते हैं oven में। तो इस तरह से baking ट्रे पे इसी तरह से baking पेपर लगा के ऑयल लगा के रेडी कर ली हूँ और oven में मैं थोड़ा बड़े बड़े साइज़ की cookies बना रही हूँ जो कि नॉर्मली मार्केट में मिलता है। तो इसके लिए मैं आइसक्रीम स्कूप ली हूँ, उसमें भी इसी तरह से मेज़रमेंट के लिए मैं कर रही हूँ। तो इसे भी बस हल्के हाथों से इस चीज़ को बड़े ही अच्छे से आप ख्याल रख के कीजिएगा। बिल्कुल हल्के हाथों से सारे डो को बस हमें कंबाइन करना है, जोड़ना है। बिल्कुल आप प्रेस नहीं कीजिएगा, नहीं तो cookies बहुत ज़्यादा हार्ड बन जाएगी और वो फैलेगा नहीं, वो मार्केट के जैसा टेक्सचर नहीं आएगा। तो बस इसी तरह से हम सभी cookies को रेडी कर लेंगे और microwave oven में बेक करेंगे। तो कन्वेक्शनल मोड पे 180 डिग्री सेल्सियस पे पहले ही प्री हीट करके हम फिर 180 डिग्री सेल्सियस पे 30 मिनट्स के लिए सेट कर देंगे। और यहाँ पे मेरा 40 मिनट्स हो चुका है कढ़ाई के लिए। तो आप देख सकते हैं बहुत ही परफेक्ट बनकर रेडी हुआ है।
cookies अगर वो ऊपर से क्रैक हो जाएगा मीन्स आपका cookies परफेक्ट बनकर रेडी हुआ है। और ये रहा oven का, आप देख सकते हो, कोई नहीं कह सकता कि ये घर का बना हुआ है। आप खुद ही देखकर मुझे कमेंट करो कि ये कैसी cookies बनी है और इसका टेक्सचर कैसा है, बिल्कुल मार्केट के जैसा है या नहीं है। तो बस इसी तरह की छोटी-छोटी बातों को आप ध्यान में रखकर घर पे ही परफेक्ट overloaded chocolate cookies बनाएं, खाएं और इंजॉय करें। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।